नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनुश्री मिश्रा है। Adarsh IAS Academy में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। गाइस, हम लोग अपने वीडियो में सामान्य Hindi के बारे में बात कर रहे थे। हम लोग Hindi पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इसमें मैं वो सभी टॉपिक कवर करने की, कंप्लीट करने की कोशिश कर रही हूँ जो आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और आपको पढ़ाई के लिए भी ज़रूरी है। मैं एक Hindi का एक ऐसा टॉपिक लेकर आई हूँ आपके लिए जो सारे एग्ज़ामों में बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। मतलब अगर आप भी कितना भी लो एग्ज़ाम दें उसमें से आपका ये पॉइंट ज़रूर पूछा जाएगा, ठीक है। और आपको मेरे वीडियो में एसआई, रीट और UPTET, MPTET सबसे रिलेटेड चीज़ें मिलेंगी। तो गाइज़ इसे देखिए और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो उसे लाइक और सब्सक्राइब चैनल ज़रूर करिए। ओके गाइज़, तो हम लोगों ने फर्स्ट और सेकंड वीडियो में पढ़ा था, मेरे दो वीडियो आ चुके हैं जिसमें मैंने आपको Hindi भाषा का साहित्य बताया है, मतलब कि Hindi साहित्य के बारे में बताया है कि जो आपका Hindi वर्ड है, ये Hindi, ये आखिर आया क्यों और हम Hindi को इतनी मान्यता आखिर क्यों देते हैं, इसके बारे में मैंने आपको बताया था। और इसके इसके बारे में बताया था कि जो हमारी 22 भाषाएँ हैं हमारे संविधान में जो लिखी गई हैं 22 भाषाएँ, वो कैसे हैं और उन्हें कब मान्यता प्राप्त हुई, किस किस पश्चिम में या उत्तर में कहाँ पर कैसी बोली बोली जाती है, कैसी भाषा है, फिर आपकी विभाषा क्या है। तो इन सबसे रिलेटेड मैंने बात करी थी अपने वीडियो में। I hope कि आपने वीडियो देखा होगा और समझा भी होगा कि मैंने सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल से और आपको जितने भी आपके पेपर में पूछे गए उन सबसे रिलेटेड बात करी है। तो चलिए अब हम बात करते हैं वर्ण विचार के बारे में, ठीक है। वर्ण विचार के बारे में अगर हम बात करें तो एक टॉपिक होता है वर्णमाला। क्या होता है? वर्णमाला करके एक टॉपिक होता है, Hindi में सेकेंडरी टॉपिक होता है। इसलिए मैं इसको सेकंड में इसलिए लेकर आई हूँ क्योंकि इसके जस्ट बाद मैं आपको संधि विच्छेद पढ़ाऊँगी, ठीक है। तो संधि विच्छेद पढ़ने से पहले हमें वर्ण का ज्ञान होना चाहिए, ठीक है। तो हम लोग छोटे में पढ़ते थे वर्णमाला, हम लोगों ने याद भी करी होगी, लेकिन अब क्या है, अगर मैं किसी से पूछूं वर्णमाला के बारे में तो बहुत कम लोग होंगे जिन्हें काखा हागा पूरा आता होगा या जिन्हें व्यंजन पूरे आते होंगे, और बहुत कम लोग होंगे जिन्हें स्वर और व्यंजन में अंतर पता होगा। लेकिन अगर आपके एग्ज़ाम में Hindi से रिलेटेड कोई भी चीज़ पूछी जा रही है तो आपको वर्ण विचार टॉपिक ऐसा है जो हर एग्ज़ाम के लिए बराबर से महत्वपूर्ण है। तो आप इसे वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और लाइक करिएगा। अब अगर हम बात करते हैं व्याकरण के अंग, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछे कि व्याकरण क्या है तो हम उल्टे सीधे जवाब देते हैं कि व्याकरण में हम लोग काल के बारे में पढ़ते हैं, व्याकरण में हम लोग संज्ञा सर्वनाम के बारे में पढ़ते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं होता है।
मेन जो आपका आंसर है कि व्याकरण क्या है, तो व्याकरण जो है हमारा वर्ण, शब्द और वाक्य से मिलकर बना होता है। व्याकरण के अंग कौन-कौन से हैं? वर्ण, शब्द और वाक्य से। अगर वर्ण नहीं होगा, मतलब जैसे जो हमारे वर्ण होते हैं का, खा से लेकर ज्ञा तक और अ, आ, इ, ई, उ, ऊ जो भी हैं, ये हमारे क्या हैं? वर्ण हैं। अगर वर्ण नहीं होंगे तो फिर शब्द नहीं बनेगा। क्या नहीं बनेगा? शब्द। और अगर शब्द नहीं होगा तो फिर वाक्य नहीं बनेगा। जैसे एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक वर्ण में हमने कमल लिख दिया और उसके बाद लिख दिया का और उसके बाद लिख दिया फूल। ये सभी अलग-अलग जो हैं, अगर मैं इन्हें अलग-अलग लिखती हूँ तो ये एक प्रकार के क्या हो जाएंगे? शब्द हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? शब्द हो जाएंगे। लेकिन अगर मैं इन्हें एक सीरियल से सही क्रम में लिखूँ तो ये कुछ ऐसे लिख जाएगा, तो ये कुछ इस तरह लिखा जाएगा, कमल का फूल। तो ये पूरा क्या हो गया? ये पूरा एक वाक्य हो गया। और इसको अगर हम अलग-अलग कर दें, कमल अलग पढ़ें, का अलग पढ़ें और फूल अलग पढ़ें, तो ये क्या हो गया हमारा? ये हो गया हमारा शब्द। I hope guys कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अब अगर हम आगे बात करते हैं कि आखिर में आपका वर्ण विचार क्या है। क्या है वर्ण विचार? तो क्या है? वर्णों का शुद्ध लेखन। अगर हम किसी वर्ण को शुद्ध लेखन में लिखें और उसे शुद्ध प्रयोग करें तो वो क्या है? वर्ण विचार है। मतलब अगर हम का को, अगर हम इसे सही से का पढ़ें और इसकी जो शुद्ध, जिस तरह ये मेन लिखा जाता है, का इस तरह लिखा जाता है, तो उसको अगर हम इसी तरह लिखें सुव्यवस्थित करके, तो इसको क्या कहते हैं? वर्ण विचार। अब अगर हम का बोल रहे हैं और हम लिखें चा, तो ये चीज़ तो फिर गलत हो जाएगी ना। तो ये का का, ना तो ये का का शुद्ध लेखन है और ना ही ये का का शुद्ध उच्चारण है। आप कैसे का को चा बोल सकते हैं? अगर आप का को चा बोलेंगे तो सामने वाला तो चा ही लिखेगा, लेकिन आपके नज़रिए से ये का है तो ये बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो क्या है वर्ण विचार? क्या है? वर्णों का शुद्ध लेखन एवं शुद्ध उच्चारण का प्रयोग ही क्या है? वर्ण विचार है। वर्ण ध्वनि से आए हैं, सही बात है। जब मैंने का बोला, जब मैंने का वर्ण की ध्वनि बोली, ठीक है, मैंने का बोला या मैंने चा बोला, तो आपको वो ध्वनि सुनाई दी, और जब आपको सुनाई दी तब आपने उसको शुद्ध लेखन में लिखा। तो क्या है, वर्ण जो कहाँ से आए हैं? वो ध्वनि से आए हैं। मतलब जो भी हम बोलते हैं, हम कैसी भी आवाज़ निकालें, उसको हम लिख सकते हैं। ठीक है गाइस, तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई कि वर्ण विचार क्या है। अब हम आगे पढ़ते हैं कि अगर हमसे कोई पूछ ले कि कैसे बनता है वाक्य, तो वाक्य जो है, वाक्य में सबसे पहले आपकी आती है ध्वनि, ध्वनि के बाद आता है वर्ण, वर्ण के बाद क्या आता है? शब्द, शब्द से क्या बनता है? वाक्य। जैसे मैंने अभी बताया, ध्वनि क्या है? का।
फिर बोला आपने माँ, फिर आपने बोला ला, तो क्या है ये आपकी ध्वनि अलग-अलग क्या हो गई, का, मा और ला। अब अगर इनको जोड़ दूं, इनको आपस में मैंने ऐसे करके लिख दिया एक लाइन में, तो ये क्या हो गए, अलग-अलग वर्ण से एक क्या बन गया शब्द, जो कि शब्द का क्या नाम है, कमल। और जब इसी शब्द को हम पूरे सेंटेंस की तरह लिखेंगे तो हो जाएगा कमल का फूल। मैं आपको एक ही एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश कर रही हूँ, इसे ध्यान रखिएगा। तो क्या है, ध्वनि, और उसके बाद आपका आता है वर्ण, फिर उसके बाद आपका आता है वर्ण के शब्द, और फिर आता है आपका शब्द से वाक्य। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि आपका एक वाक्य जो है कैसे बनता है, कैसे हमारी, अगर हम किसी चीज़ को पढ़ते हैं तो वो कहाँ से आई है, अगर हम इंग्लिश ग्रामर पढ़ते हैं तो वो कैसे आया है, अगर हम हिंदी ग्रामर पढ़ते हैं तो वो चीज़ कैसे आई है, इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप किसी चीज़ को, अगर आप मान लेते हैं, आप अगर कोई भी सब्जेक्ट को एक बार पूरी गहराई से पढ़ लेते हैं, ठीक है, मान लेते हैं आपको किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, आप टेट की तैयारी कर रहे हैं, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं, तो क्या है, अगर आप टेट की तैयारी करने में अगर किसी भी सब्जेक्ट को छः महीने दें या किसी भी सब्जेक्ट को दो महीने दें और उसे पूरा पढ़ें, मतलब कि ए टू जेड तक पूरा पढ़ें, तो मैं ये नहीं कहूँगी कि आपका एग्ज़ाम निकल जाएगा या जो भी होगा, एग्ज़ाम तो डेफिनेटली निकलेगा क्योंकि आपने सही से पढ़ा है, लेकिन आपको उस सब्जेक्ट में पकड़ बन जाएगी। फिर अगर आप कभी भी उसी सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई दूसरा एग्ज़ाम देंगे तो आपको ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसलिए गाइज़ किसी भी चीज़ को पढ़ें तो पूरा सही से पढ़ें, विस्तार से पढ़ लें एक बार, और उसके बाद आपके लिए आराम हो जाएगा। अब हम बात करते हैं भाषा की सबसे छोटी और मौखिक इकाई क्या है, ध्वनि है। क्या है, ध्वनि है। अब अगर हम बात करते हैं ध्वनि को लिखित रूप में क्या कहते हैं, वर्ण कहते हैं। सही बात है, जो हम बोलते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, लिखित रूप में वर्ण कहते हैं। अब हम बात करते हैं वर्ण तालिका के बारे में। आपने बहुत बार सुना होगा कि पेपर में क्वेश्चन आया है कि वर्ण तालिका में कुल कितने वर्ण होते हैं, तो कितने होते हैं, बावन। वर्ण तालिका में कुल कितने वर्ण होते हैं, बावन वर्ण होते हैं, ठीक है। और उसको दो भागों में बांटा गया, एक हो जाता है स्वर और एक क्या हो जाता है आपका व्यंजन। एक क्या हो जाता है स्वर और एक क्या हो जाता है आपका व्यंजन। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब स्वर जो होते हैं वो कितने होते हैं, ग्यारह, और व्यंजन कितने होते हैं, थर्टी नाइन। ये याद रखिएगा क्योंकि पेपर में कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि वर्ण तालिका में स्वरों की संख्या कितनी है, तो ऑप्शन क्या होगा, ग्यारह। अब आगे बात करते हैं, स्वर जो है वो क्या है, स्वतंत्र हैं। सही बात है। अगर हम आ वर्ण का उच्चारण करें, क्या है, आ, तो मेरे मुंह से अगर मैं आ को बोलूं आ, तो मेरे मुंह से आ ही निकलेगा। सही बात है। अब अगर हम व्यंजन में बात करें तो व्यंजन क्या है, स्वतंत्र नहीं होते। अगर मैं का बोलूं, का, तो क्या है, का में आपके लास्ट में का के बाद आपका आ निकल रहा है। क्या निकल रहा है? का के बाद आपका आ निकल रहा है। इसलिए जो है हमारे व्यंजन जो है वो स्वतंत्र नहीं होते हैं, लेकिन स्वर जो है वो स्वतंत्र होते हैं, क्योंकि स्वर बोलने पर हमें मेरे लास्ट में मतलब कि जो उसकी ध्वनि निकलती है थोड़ी देर तक, वो क्या है, उसी वर्ण की निकलती है जो हम लोगों ने बोली है स्वर में। लेकिन व्यंजन में ऐसा नहीं होता है। अगर हम चा को भी बोलें, चा चा आ, तो बाद में देखिए आपका छोटा आ निकल रहा है, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। और एक बड़ी खासियत आप जान लें कि जब हम चा को धन आ करके लिखते हैं, ठीक है, तो इसमें हलंत लगा देते हैं, किसमें, चा में, क्योंकि तब चा हमारा आ के साथ लिखा गया है। इसका मतलब क्या है, इसमें जो इसमें जो अदृश्य मात्रा है आ की, वो हट गई है। ये देखिए यहाँ पे हट गई है, इसलिए ये शब्द जो चा है ये क्या हो गया है, आधा हो गया है। क्या हो गया है, आधा हो गया है। समझ में आ गई बात। अब बात करते हैं स्वरों की संख्या कितनी होती है, तो स्वरों की संख्या ग्यारह होती है। अगर हम व्यंजनों की संख्या के बारे में बात करें तो वो कितनी होती है, वो होती है थर्टी नाइन। अब हम आगे बात करते हैं। देखिए अभी मैंने आपको वर्ण तालिका में बताया कि ये दो प्रकार के होते हैं। अब मैं आपको ये बताऊंगी जो स्वर दो प्रकार कि स्वर भी दो प्रकार के होते हैं। अभी मैंने आपको बताया कि वर्ण तालिका को दो भागों में बांटा गया है, ठीक है, जिसमें से आपका स्वर और व्यंजन हो गए। अब मैं आपको ये बता रही हूँ कि जो हमारे <coughs> सॉरी कि जो हमारे स्वर हैं वो भी दो प्रकार के हैं। एक क्या है ह्रस्व और एक क्या है दीर्घ। ह्रस्व का मतलब ये है जो हमारे छोटे स्वर आते हैं, मतलब जैसे हो गया छोटा आ, छोटी ई, छोटा उ, ठीक है, और आपका उसके बाद री से ऋषि, ये ये क्या है हमारे, ये हमारे ह्रस्व हैं। लेकिन अगर हम दीर्घ की बात करें तो इसमें आपका आ जाएगा बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ठीक है, तो ए, ऐ, ओ, औ ये आ जाएंगे। I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। अब अगर हम बात करते हैं ह्रस्व स्वर के बारे में, अब हम ह्रस्व स्वर को थोड़ा सा जानेंगे कि ये आखिर क्या है, ह्रस्व स्वर क्या होता है, इसको कहते क्या है, सबसे पहले ये जान लें। इसको मूल स्वर कहते हैं, ठीक है, इसको क्या कहते हैं, मूल स्वर कहते हैं। इसको छोटा स्वर कहते हैं और इसे एकमात्रिक, क्योंकि इसमें केवल और केवल छोटा, छोटी ई और छोटा उ होता है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, एकमात्रिक। और दीर्घ स्वर को क्या कहेंगे, द्विमात्रिक। ये सब आपने टेंथ में पढ़ा होगा, क्योंकि टेंथ में बहुत अच्छे से Hindi आ जाती है आपके कोर्स में, और आपने इंटर में भी पढ़ा होगा ये चीज़। तो एक मात्रिक क्या है और ये क्या है, लघु। लघु मतलब क्या होता है, छोटा, और छोटा छोटी ई यूज़ किए जाते हैं ना, इसलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, लघु स्वर भी कहते हैं। गाइस आपको नोट्स बनाने की बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा, नोट्स आप मेरे इसी से बना के लिख लीजिए, क्योंकि ये सब कुछ इंपॉर्टेंट है, मैंने कुछ भी छोड़ा नहीं है। अब आगे बात करें, इनकी मात्रा क्या होती है, एक मात्रा होती है। आपने देखा होगा कभी-कभी पेपर में आता है, मतलब कि हाई स्कूल में तो बिल्कुल आता है कि आपको दोहा दे दिया जाएगा कोई भी, और उसके बाद बोलेगा कि इसमें मात्राएं लगाइए। अगर मैंने कुछ भी लिख दिया, अगर जैसे मैंने लिख दिया कमल, कमल, अगर हम इसकी मात्रा लगाएं तो ये सब छोटे हैं ना, इसमें किसी की मात्रा तो लगी नहीं है, लेकिन इसमें छोटा आ है तो इसकी मात्रा एक हो गई, इसकी मात्रा एक हो गई, इसकी मात्रा एक हो गई, तो इसमें कुल कितनी मात्राएं हैं? तीन मात्राएं हैं, ठीक है। और अगर मैं ऐसे ही लिख दूं रानी, ठीक है, तो ये क्या है, देखो दोनों में क्या है, एक में बड़ा आ है और एक एक में क्या है, बड़ी ई है, तो इसमें क्या हो गया, इसमें दो मात्रा लगेंगी क्योंकि तब ये दीर्घ में आ जाएगा, तब इसमें कितनी मात्रा हो गई, चार। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, अभी आगे एग्जाम्पल से मैं समझा दूंगी। तो क्या है, इसमें कितनी मात्राएं गिनी जाती हैं, एक। अब अगर हम आगे बात करें दीर्घ स्वर के बारे में, अगर हम दीर्घ स्वर के बारे में बात करें तो ये क्या होता है, इसको क्या कहते हैं हम लोग, ये हमारा गुरु स्वर, बड़ा और द्विमात्री और संधि स्वर भी कहते हैं, ठीक है। क्यों संधि स्वर कहते हैं? क्योंकि जो हमारी संधियां बनती हैं वो सदैव दीर्घ स्वर से बनती हैं। किससे बनती हैं? दीर्घ स्वर से। कभी भी ह्रस्व स्वर से संधि नहीं पूछी जाती है। अगर कभी पेपर में ये क्वेश्चन आता है कि संधि के लिए हम लोग किस स्वर का यूज़ करेंगे, तो हम लोग यूज़ करते हैं अपना दीर्घ स्वर का। I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी, और अगर ये क्वेश्चन आता है पेपर में तो प्लीज़ गलत मत करके आइएगा। अब हम आगे बात करते हैं, इनकी मात्रा क्या होती है, दो होती हैं। और देखिए दो आपका ऐसे नहीं बनता है, इसमें दो आपका ऐसे नहीं बनता है, ऐसे दो आपका ऐसे करके बनता है। कैसे बनता है? ऐसे बनता है, ठीक है। उसके बाद अब बात करते हैं इसमें कौन-कौन से होते हैं। तो जिसमें भी मात्राएं लगी होती हैं, जैसे आ, बड़ा आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए, ऐ, ओ, औ, कितने होते हैं? कुल सात होते हैं। कुल कितने होते हैं? कुल सात होते हैं। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि कुल ये सात हो गए और उसके बाद ये कितने हो गए, चार, चार, पाँच, छः, सात, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब अगर हम आगे बात करें तो एक आता है प्लुत स्वर। क्या आता है? प्लुत स्वर के बारे में। प्लुत स्वर इम्पॉर्टेंट नहीं है वैसे तो, लेकिन आप फिर भी पढ़ लीजिए क्योंकि तीन भागों में बांटा गया है, इसलिए पढ़ना ज़रूरी है। देखिए प्लुत स्वर वो होते हैं जो लुप्त होते हैं। क्या होते हैं? जो लुप्त होते हैं। इसमें जैसे लिख दिया, मान लेते हैं हम किसी चीज़ को बहुत, जो हम लोग राग से गाते हैं और उसके बाद राग में जो आ या माँ आती है ना, जैसे मैंने लिखा ओम, ठीक है, तो अगर हम इसे ओम बोले तो क्या है, आप देख रहे होंगे जो माँ है लास्ट में, ये जो माँ आ रहा है ये थोड़ी दूर तक आता रहता है, ओम करके ऐसे बोल रहे हैं ना, तो यही क्या है हमारा जो लास्ट में आ रहा है माँ, काफ़ी देर तक आ रहा है, इसी को क्या कहते हैं, प्लुत स्वर। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब जैसे आपने मैया बोला ना, तो मैया में क्या है, ये जो लास्ट में या आ रहा है ये थोड़ी देर तक और बना रहता है।
जिसको कहते हैं बंद कमरे में अगर हम ओम कहें तो ओम में माँ की गूंज काफ़ी देर तक सुनाई देती है, तो इसी को क्या कहते हैं, प्लुत स्वर कहते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। और ये क्या होते हैं, अपूर्ण चिन्ह होते हैं, क्योंकि किसी भी चीज़ को जो मैं सुनाई दे रही है, जैसे मैंने ओम बोला और माँ की ध्वनि पूरे कमरे में सुनाई दे रही है, लेकिन ये क्या है, अपूर्ण चिन्ह है। क्या है, अपूर्ण, ये पूरा नहीं है। अ, इसी बात तरह हम बात करते हैं अयोगवाह स्वर के बारे में। अयोगवाह का मतलब क्या होता है, अगर Hindi में हम आ से जुड़ा कोई भी शब्द पढ़ें, अयोग वाह, ठीक है, से जुड़ा कोई भी शब्द पढ़ें, तो यहाँ पर आ का मतलब क्या होता है, नहीं। आ का मतलब क्या होता है, नहीं। योग मतलब होता है जोड़ना, और वह मतलब क्या होता है, वह मतलब होता है वहन होना। क्या होता है, वह, वह, वह मतलब क्या होता है आपका वहन होना, मतलब कि ये जोड़कर वहन नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते, क्योंकि लिखा है दो जोड़कर वहन नहीं होते हैं। क्यों, अगर किसी भी शब्द में आपका बिंदी आ रहा है लास्ट में, ठीक है, तो क्या है कि अगर क्या, जैसे मैंने बहुत बड़ा शब्द कोई लिख लिया, ठीक है, तो क्या अगर मैंने रामाह लिखा, अगर मैं रामाह बोल रही हूँ तो मुझे ये लगाना पड़ेगा, इसलिए इन दोनों को क्या कहते हैं, अयोगवाह। अगर मैंने जैसे ये जो हमारी बिंदी होती है शिरोरेखा के ऊपर बिंदी, अगर मैं इसका उच्चारण कर रही हूँ तो मुझे ये बिंदी लगानी ही पड़ेगी। फिर मैं चाहे जितना भी बड़ा शब्द ले लूँ, चाहे जितना छोटा शब्द ले लूँ, मुझे ये बिंदी बहुत ज़रूरी है लगाना। अगर मैं आहा के बारे में बात कर रही हूँ तो मुझे ये दो चीज़ें लगानी पड़ेंगी। और जो ये हमारे अंग आहा वाले ये होते हैं, ये शिरोरेखा के बाहर होते हैं। अगर जैसे मैंने प्रातः लिखा है तो प्रातः के बाद ये चीज़ जो है ये लाइन के अंदर नहीं लिखी जाएगी, ठीक है, ये लाइन के ऐसे बाहर लिखी जाएगी, इसको हम ऐसे नहीं लिख सकते हैं। ये चीज़ जो है ये गलत मानी जाती है। तो ये कभी-कभी वाक्य शुद्धि में पूछा जाता है, तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है। I hope guys कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी, अयोगवाह, प्लुत स्वर, दीर्घ स्वर और ह्रस्व स्वर के बारे में। अब हम लोग आगे पढ़ते हैं। आगे अब हम लोग प्लुत स्वर को थोड़ा सा विस्तार से पढ़ेंगे। देखिए प्लुत स्वर में क्या होता है, जब हम किसी स्वर को लगातार बोलते हैं, ठीक है, मैंने बताया ना गूंज सुनाई देती है और उस ध्वनि की आवाज़ गूंज रही होती है, ठीक। जैसे हम बंद कमरे में कुछ बोलते हैं ना तो आपने देखा होगा वही बार रिपीट करके वही चीज़ आती है, तो क्या है उसी ध्वनि की आवाज़ कमरे में गूंजती है, तो उसे क्या कहते हैं हम लोग, प्लुत स्वर, ठीक है। ये कितनी होती है, इनकी संख्याएं आठ होती हैं। इनकी संख्याएं कितनी होती हैं, आठ होती हैं। एक तो हमारा आ हो गया और उसके बाद दीर्घ में ये सात हो गए और इसमें क्या हो गया आपका आ, ठीक है। क्योंकि ये जो हमारा आ है ये उच्चारण रहित रहता है। क्या है, उच्चारण रहित रहता है। अभी मैं आगे बताऊंगी आपको। आप ऐसे याद रखिए कि हमारे प्लुत स्वरों की संख्या कितनी है, आठ है। पहले तो सात दीर्घ हो गए और उसमें से एक ह्रस्व का आ हो गया। अब अगर हम बात करें तथ्यों के आधार पर वर्ण, अन्य तथ्यों के आधार पर वर्ण को जानेंगे कि ये होते क्या हैं। देखिए, ओष्ठ की प्रकृति के आधार पर कभी-कभी पूछ लेता है कि ओष्ठ की प्रकृति के आधार पर वृत्ताकार स्वरों की संख्या बताइए या आवृत्ताकार स्वरों की संख्या बताइए, तो इनको हम लोग जानेंगे। जैसे हमने लिखा ओष्ठ के आधार पर स्वरों की संख्या, तो इसमें क्या है, वृत्ताकार स्वर है, तो क्या हो गया, जैसे अगर हम लोग आ बोलें, आ, तो आपका मुंह फैलता है, ना कि ओष्ठ की तरह ओ करके, मतलब मुंह गोल होता है, ठीक है। तो क्या है कि आपका जो वृत्ताकार स्वर है इसमें उ, बड़ा उ और ओ, औ ये सभी आते हैं। अगर हम वृत्ताकार स्वरों के बारे में बात करें, अगर आप उ बोलें तो आपका मुंह कुछ इस तरह गोल हो जाएगा। अगर हम उ, बड़ा उ बोलें तो भी आपका मुंह कुछ इस तरह गोल हो जाएगा। लेकिन अगर आप अन्य कोई स्वर बोलें तो इन चारों को छोड़कर आपका मुंह किसी में भी गोल नहीं होगा। आप इसका प्रैक्टिकल अभी तुरंत करिए, आपको खुद पता चलेगा। अगर आप आ बोलते हैं तो आपका मुंह बड़ा फैलता है, फैलता है वो ऐसे करके फैलता है आ में। लेकिन अगर आप उ बोलें तो आपका जो ओष्ठ की प्रकृति है वो क्या हो जाती है, वृत्त का तरह गोल हो जाती है, ठीक है। अगर हम अ बोलें तब भी हमारे, तो इन चारों को छोड़कर आप कोई भी स्वर बोलेंगे तो आपके वर्ण की प्रकृति, मतलब आपके मुंह की प्रकृति जो है, मुंह का आकार जो है, वो ओठ जो है वो आपकी गोल हो जाएंगे। तो इनको क्या कह देते हैं, वृत्ताकार स्वर। और इन चारों को छोड़कर आपके जितने भी स्वर हैं वो सभी क्या हो जाएंगे, आवृत्ताकार। क्योंकि अगर आप आ बोल रहे हैं, ई बोल रहे हैं, री बोल रहे हैं, ए बोल रहे हैं, तब आपका मुंह की जो आकृति है वो वृत्ताकार नहीं होगी, वो आवृत्ताकार होगी। तो आप ये ऐसे भी याद रख सकते हैं बोल कर, कि आप बोल के देख लेंगे जल्दी से कि आपका मुंह किस में, मतलब जो आपके ओठ हैं उनकी प्रकृति वृत्ताकार किसमें है और आवृत्ताकार किसमें है, ठीक है गाइस। अब अगर हम आगे बात करें आगत स्वर के बारे में, ठीक है, अगर हम आगत स्वर के बारे में बात करें तो ये सिर्फ और हमारा जिसमें चंद्र बिंदी होती है वही हमारा क्या होता है, आगत स्वर। तो ये तो बहुत ईजी है, आप ऐसे भी याद रख सकते हैं। अगर हम बात करें जीभ की प्रकृति, मतलब कि जीभ की प्रकृति का मतलब ये है कि अगर हम किसी भी स्वर को बोलने के टाइम, ठीक है, बोलने के टाइम अगर हम जीभ का कौन सा हिस्सा ज़्यादा एक्टिव रहता है, अगर हम आ बोलें तो हमारा जो जीभ है, हमारे जो मुख में आ की ध्वनि निकल रही है वो जीभ के मध्य भाग से निकलेगी। चाहे तो आप बोल के देख लें, अगर आप आ बोलते हैं आ, तो देखें कि आपके जो बीच में है वहाँ से ध्वनि निकलती है आ की। लेकिन अगर आप बड़ा आ बोलें तो वो अंदर से, मतलब कि जो आपकी ये ग्रसनी होती है, गला होता है जहाँ पे, देखिए ये मान लेते हैं ये आपका यहाँ से निकलती है, और अगर आप छोटा आ बोलें तो वो ध्वनि यहाँ से निकलती है। तो ये आपका क्या हो गया, पश्च स्वर। कौन सा हो गया, आ, उ। अगर आप छोटा उ और बड़ा उ दोनों बोले तो आपकी जो उ की ध्वनि है वो अंदर पेट से होकर निकलती है, मतलब कि काफ़ी नीचे से निकलती है, तो इसको क्या कहते हैं? पश्च स्वर कहते हैं। क्या कहते हैं? पश्च स्वर कहते हैं। अगर आप ओ बोले हैं, औ बोले, तो जिसको बोलने में आपका ज़्यादा बूता लग रहा है, मतलब कि ज़्यादा जोर लग रहा है, वो सभी पश्च स्वर हो गए। और अगर हम आ को बोलते हैं तो वो हमारा मध्य स्वर हो जाएगा। उसके बाद अगर हम लोग ई, बड़ी ई, ए, ऐ, री, आप खुद एक बार शांत मन से इन सभी वर्णों को बोलें, इन्हीं सभी स्वरों को बोलें और आपको खुद महसूस होगा कि ये आगे से निकल रहे हैं, अग्र से निकल रहे हैं या पश्च से निकल रहे हैं, वो भी किसमें? जीभ की प्रकृति में। आपको जीभ की प्रकृति में ज्ञात करना। अगर आप ई बोलते हैं तो आप देख रहे होंगे कि आपके आगे की जो जीभ है वो थोड़ी सी अड़ी रहती है, मतलब ई, ई, बड़ी ई, ए, ऐ और री। री तो आगे से ही निकलता है क्योंकि आगे की जो जीभ है वो ज़्यादा एक्टिव रहती है उस टाइम। I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं आपसे तालु की प्रकृति के बारे में। लिखा है संवत स्वर। क्या लिखा है? संवत स्वर का मतलब क्या होता है? संवृत स्वर का मतलब क्या होता है? बंद स्वर। क्या होता है? बंद स्वर, मतलब जिसमें आपका मुंह जो है वो बंद हो जाता है, जिसमें आपके तालु की प्रकृति कैसी होती है? बंद हो जाती है। जैसे आप ई बोले तो आपकी जो जीभ है वो बस ऐसे रहेगी और आपकी ई की आवाज़ निकल आएगी। अब आप बड़ी ई बोलें तब भी वही रहेगा, ऊ और बड़ा ऊ बोलेंगे तब भी आपकी जीभ की प्रकृति मतलब ज़्यादा हिले डुलेगी नहीं जीभ, ठीक है, ज़्यादा हिले। लेकिन अगर आप कभी बात कर रहे हो और सुने तो क्या है, आपकी जीभ जो ज़्यादा हिलती डुलती है तो उसमें जो आपका ई और ई, बड़ा ई, री जो है, इसमें आपकी ई जो है, आपकी जीभ तालु जो है कम एक्टिव रहती है। मतलब कि आप अपनी जीभ को बिना हिलाए भी ई, बड़ी ई, ऊ, बड़ा ऊ और री बोल सकते हैं। अगर हम विकृत स्वर के बारे में बात करें तो खुला, मतलब कि जिसमें आपका मुंह पूरा खुला हो जाता है, तो जो बड़ा आ है वो एक ऐसा स्वर है जिसमें आपके मुंह की आकृति क्या होती है, काफ़ी बड़ी हो जाती है। और अगर कोई भी और स्वर देख लेते हैं तो उसमें ऐसा बिल्कुल नहीं होता है, ठीक। अगर हम बात करें अर्ध स्वर के बारे में, मतलब जिसमें आपका मुंह आधा खुला आधा बंद रहता है, तो उसमें क्या हो गया, ए, देखिए आप ए बोल रहे हैं ए, तो क्या है आपका मुंह जरा सा खुला। अब आप बोल रहे हैं ओ, तब भी आपका मुंह जरा सा खुला। लेकिन अगर आप अर्धविकृत, अर्ध अविकृत के बारे में बात करें, आ मतलब अर्ध मतलब आधा और अविकृत मतलब होता है कि आपका मतलब क्या होता है, नहीं, मतलब कि जिसमें आपका मुंह आधा नहीं खुला रहता है। तो इसमें क्या हो गया, आ जिसमें से आपका आता है छोटा, फिर आप बोलते हैं ए और उसके बाद आप बोलते हैं औ।
ठीक है, तो इसके बारे में आपको इतनी चीज़ समझ में आ गई। ये चीज़ आप पहले तो नोट डाउन करिएगा, उसके बाद आप खुद एक एक वर्ण को बोलें, एक एक स्वर को बोलें, उसके बाद आप महसूस करें कि ये वर्ण कहाँ से निकल रहा है, उसके बाद आप लिखें अपनी कॉपी पे, तब आपको क्लियर से याद हो जाएगा। लेकिन अगर आप सीधे लिख लेंगे और समझ लेंगे तो भी आ सकता है, लेकिन मेरा कहने का मतलब यही है कि आप इसे खुद से महसूस करें कि वाकई में ये वर्ण कहाँ से निकल रहे हैं, तब आपको अपने पेपर में ज़्यादा आसानी रहेगी। अब हम लोग बात करते हैं नासिका के बारे में, ठीक है। अनुनासिका के आधार पर क्या होता है, देखिए दो स्वर ऐसे हैं जिनको हम लोग नाक के बल बोलते हैं। आप थोड़ा सा ध्यान दें तो हम बोलते हैं अंग, तो आप अगर अपनी नाक बंद कर लें और तब बोलें, तब देखो आपकी आवाज़ थोड़ी सी कैसी बेकार बेकार सी निकलेगी, मतलब कि लोग कहते हैं ना नाक के बल बोल रही हूँ। तो जो हम ये दो वर्ण हैं ये हम नाक के बल ही बोलते हैं, अंग और आहा। क्या है, अंग और आहा, ये जो है क्या है, अनुनासिका के आधार पर बोले जाते हैं। और इनको छोड़कर और जितने वर्ण हैं इनको हम कैसे बोलते हैं, निर्नुनासिका के आधार पर। जैसे आ, बड़ा आ, ई, बड़ी ई, उ, बड़ा उ, इनको क्या है, ये निर्नुनासिका के आधार पर बोले जाते हैं। तो I hope guys कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। प्लीज़ पहले खुद से बोलिएगा, महसूस करिएगा उसे, उसके बाद वीडियो को देखिएगा। अगर आपका महसूस किया हुआ वर्ण यहाँ पे सही लिखा है या आप जो महसूस कर रहे हैं मैंने वैसा ही बताया, फिर उसे नोट डाउन करिएगा। और अगर नहीं समझ आ रहा है तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं इसका वीडियो बनाऊंगी जिसमें मैं आपको दिखकर बताऊंगी कि कैसे आप बोल सकते हैं और कैसे आपको आएगा। अगर हम जातियों के आधार पर बात करें, ठीक है, किसके बारे में बात करें, जातियों के आधार पर, तो दो प्रकार की जातियां होती हैं। एक होती है सजाती, मतलब क्या होता है, समान जाति। एक होता है विजातीय स्वर। तो समान जाति का मतलब ये होता है कि जिनमें समान जाति हो, मतलब कि बड़ा आ बड़ी, मतलब कि क्या है, जैसे बड़ा आ बड़ी बड़ी, बड़ा आ छोटा ई, मतलब छोटा बड़ा, उसके बाद जैसे छोटी बड़ी, तो क्या है ये कितने हैं, कुल तीन हैं। अगर हम इनके पेयर की बात करें तो ये कितने हैं, तीन। अगर हम ऐसे अलग-अलग बात करें तो ये कितने हैं, छः हैं। अगर किसी चीज़ का तीन पेयर है तो स्वाभाविक सी बात है कि उसमें छः आएंगे स्वर, ठीक है। तो ये क्या है, ये समान जाति के हैं। बाकी अन्य सभी स्वर क्या हैं, विजाति के हैं। क्यों, किसी में ए औ ओ औ, ये सभी क्या है, हमारे विजातीय स्वर हैं। तो I hope guys कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। लुप्त स्वर, उसके बाद ओष्ठ की प्रकृति के आधार पर, जीभ की प्रकृति के आधार पर, तालु की प्रकृति के आधार पर, ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। और अगर आपको नहीं आ रहा है तो बिना किसी भी संकोच के आप मुझे कमेंट पर बताएं, मैं उसे सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगी। लेकिन ये इस टॉपिक को हल्के में मत लेना। और हाँ, इस टॉपिक में ज़्यादा पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है, जितना मैंने पढ़ाया है उससे ज़्यादा बिल्कुल मत पढ़िएगा, लेकिन जितना मैंने पढ़ाया उससे कम भी मत पढ़ना। दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं।
अब हम आगे बात करते हैं व्यंजन के बारे में। आपका स्वर टॉपिक जो है वो कंप्लीट हो गया है। अब स्वर संधि बची हुई है, संधियाँ बची हैं, तो संधि से रिलेटेड हम पढ़ेंगे आगे। देखिए संधियाँ जो होती हैं वो हमारी तीन प्रकार की होती हैं, उसमें आपका स्वर भी पढ़ेंगे, व्यंजन भी पढ़ेंगे और विसर्ग भी पढ़ेंगे। तो पहले हम लोग स्वर और व्यंजन के बारे में सही से जान लें, उसके बाद हम लोग संधि के बारे में बात करेंगे। तो हम लोग पढ़ते हैं व्यंजन के बारे में, ठीक है। तो क्या होता है, सबसे पहले हमने पढ़ा था कि ये जो है स्वतंत्र उच्चारित नहीं होते हैं। क्या ये स्वतंत्र उच्चारित नहीं होते हैं? ये उच्चारण जो है ये स्वरों पर निर्भर होते हैं। सही बात है। अगर हम का खा गा घा को पढ़ें तो लास्ट में इसके आ जरूर निकलता है। क्या है? आ जरूर निकलता है, इसलिए क्या है ये उच्चारण जो है स्वरों पर निर्भर होता है। और इनमें इनकी संख्या कितनी होती है तो वो होती है थर्टी नाइन होती है। कितनी? थर्टी नाइन होती है। संख्या याद रखिएगा क्योंकि पेपर में कई बार पूछ लेता है कि इस स्वरों की संख्या कितनी होती है, व्यंजनों की संख्या कितनी होती है, तो थोड़ा सा ज़रूरी है। अगर हम लोग अब बात करते हैं प्रमुख बिंदु पर, देखिए ज़्यादा थ्योरिटिकल पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको यही समझना है कि आपका ऊष्म व्यंजन क्या है, अंतस्थ व्यंजन क्या है, संयुक्त व्यंजन क्या है, ये इन सबसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अगर हम लोग संयुक्त स्वर के बारे में बात करें तो क्या होता है, छत्रज्ञा और इसके बाद ऋषि। देखिए इन्हें संयुक्त क्यों बोला गया, क्योंकि ये किसी न किसी के संयुक्त से बने हैं। जो हमारा छा होता है ये हमारा का, शा और आ से मिलकर बना होता है, इससे मिलकर बना होता है, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं, छा, ठीक है। उसके बाद आपका त्रि, इसी तरह ये ता और फिर रा और फिर आ से मिलकर बना है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, त्रि। तो ये सभी क्या हैं आपके, ये जो आपके चार वर्ण हैं इनको क्या कहते हैं, संयुक्त स्वर, क्योंकि ये देखने में भी लगते हैं कि ये किसी न किसी के जुड़ाव से बने हैं। मैं आपको आगे बताऊंगी वीडियो पे कि ये किसके किसके जुड़ाव से बने होते हैं, ठीक है। इनको क्या है, इनको हम लोग व्यंजन में नहीं गिनते हैं। इनको क्या है, इनको हम लोग व्यंजन में नहीं गिनते हैं, मतलब इनके अलावा, इनके अलावा जो है कितने हैं, थर्टी नाइन हैं। इनको हम लोग छत्र, ज्ञा और री, इसको हम लोग क्या है, श्री से इस, इनको हम लोग नहीं गिनते हैं किसमें, व्यंजन में। ये कभी सभी क्या है हमारे संयुक्त है, क्योंकि ये किसी न किसी से मिलके बने होते हैं। Hindi में वर्गों की संख्या कितनी होती है, पाँच। वर्ग का मतलब ये है, जैसे का वर्ग में क ख ग घ हो गया, चा वर्ग में चा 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 हो गया, टा वर्ग में टा ठा डा णा, तो ये सभी, इन सभी के जो वर्ण हैं सीरियल वाइज से, ये कितने हैं, पाँच हैं। कभी कभी पेपर में पूछ लेता है। अब आपको का खा गा पढ़ने की ज़रूरत है अगर आपको ये चीज़ नहीं आती है तो।
अब हम लोग आगे बात करते हैं। लिखा हुआ है उत्क्षिप्त स्वर। क्या उत्क्षिप्त स्वर का मतलब ये होता है उत्क्षिप्त स्वर या व्यंजन, ठीक है। इसमें क्या है आपका ढा और फिर ये, मतलब ये मतलब का खा गा वाली लाइन और उसके बाद ये, ये दोनों आपके क्या हैं, उत्क्षिप्त स्वर। इनको बस आपको याद करना है, एक दो बार ध्यान से देखना है, क्योंकि इनका कोई मेथड नहीं है पढ़ने का, इन्हें आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा। अगर हम अंतस्थ व्यंजन के बारे में बात करें तो अंतस्थ व्यंजन में क्या है, आप ऐसा समझ लेते हैं जो अंदर से थोड़े से बोले जाते हैं, जैसे आपका या हो गया, रा हो गया, ला हो गया और वा हो गया। ये या रा ला वा, देखिए ये लाइन से भी है, या रा ला और वा, ये आपके क्या हो गए, अंतःस्थस्थ व्यंजन। क्या हो गए, अंतःस्थस्थ व्यंजन हो गए। ये चीज़ समझ में आ गई। अब उसके बाद बात करते हैं अर्धस्वर के बारे में। अर्धस्वर में कौन कौन से हैं, ये अर्धस्वर है में कौन कौन से हैं, या और रा। क्या है, या और रा है अंतस्थ स्वर में। अब अगर हम आगे बात करें तो ऊष्म व्यंजन आता है। क्या आता है, ऊष्म व्यंजन। ऊष्म व्यंजन का मतलब ये है जिसमें अधिक ऊष्मा की, मतलब जिसमें अधिक ऊर्जा की आवश्यकता हो, जैसे आप क्या शा, जिसमें देखिए ज़्यादा हवा निकल रही, शा शा शा, मतलब शा, ये पहले सीटी वाली शा, खटकोण वाली सा, सपेरा वाली सा, ये, और उसके बाद आपका क्या था हा। तो ये सभी क्या है, ऊष्म व्यंजन। इसमें अधिक ऊष्मा की आवश्यकता पड़ रही है, इसमें अधिक ऊर्जा की आवश्यकता पड़ रही है, इसलिए इनको कहते हैं ऊष्म व्यंजन। अब हम लोग नासिका के बारे में बात करें तो जो हमारे पांच वर्ग होते हैं, पांच वर्ग होते हैं, मैंने बताया ना, उनमें पांचों वर्गों में पांचवें वर्ण को, पांचवा अक्षर जो होता है लास्ट का, जैसे टाटा इया में इया, ठीक है, ठीक है, पापा बाबा, पापा बाबा माँ में आपका ये लास्ट वाला पापा बाबा ना, तो ये ताता दादा ना, ये सभी हमारे क्या हो गए, ये हमारे पांच अक्षर होते हैं, क्योंकि पांच वर्ण हो गए, ठीक है। वर्गों की संख्या देखिए, वर्गों की संख्या कितनी होती है आपकी, पांच। तो आपके जो हमारे आ जाता है नासिका, इसमें भी लास्ट के जितने भी पांचवा अक्षर होता है, ये सभी हमारे क्या हो जाते हैं, ये हमारे होते हैं नासिका स्वर, सॉरी नासिका व्यंजन होते हैं। अब हम लोग बात करें संघर्षहीन। संघर्षहीन के बारे में बात करने का मतलब ये है जिनको भी हम, जिनको हम आराम से बोल सकते हैं, या और वाह, उसको या और वाह। उसी तरह आपका पार्श्विक स्वर, क्या पार्श्विक व्यंजन क्या होता है, ला। पार्श्विक व्यंजन क्या होता है, ला। पार्श्विक मतलब ये होता है जिनको स्पर्श करने के लिए, ठीक है, जैसे हमारा पार्श्विक, जिनको हम लोग स्पर्श, मुंह जीभ जो है वो ला बोलने के टाइम ऊपर तालु में स्पर्श करती है, इसको इसलिए क्या कहते हैं, पार्श्विक व्यंजन। क्या कहते हैं, पार्श्विक व्यंजन। मतलब कि जो हमारी जीभ है ये ऊपर तालु में स्पर्श करती है जब हम लोग ला बोलते हैं। बिना जीभ तालु में स्पर्श कराए हम लोग ला नहीं बोल सकते, तो इसलिए इसको क्या कहते हैं, पार्श्विक व्यंजन। अब क्या है आपका स्पर्शी।
स्पर्शी व्यंजन में क्या है, चा वर्ण, चा वर्ण के चौथे वर्ण, क्या चा वर्ण का और चौथा वर्ण, मतलब चा छा जा झा या, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, स्पर्शी। अब हम लोग बात करते हैं लुंठित स्वर के बारे में। तो रा, जो हमारा रा है ये हमारा क्या है, लुंठित स्वर है। देखिए आप इन दोनों से याद रख सकते हैं। इसमें जो हमारा रा है ये हमारा क्या है, लुंठित है, और जो हमारा स्पर्शी, जो हमारा पार्श्विक है वो क्या है, हमारा ला। तो रा और ला में अंतर आप ध्यान रखना और इसे पढ़ भी लेना, ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा, क्योंकि कभी-कभी पूछ लेता है कि निम्नलिखित में बताइए कि पार्श्विक व्यंजन क्या है, तब आपको थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, तो इसे पढ़ लीजिएगा क्योंकि इम्पॉर्टेंट है। अब अगर हम आगे बात करें वर्णों का वर्गीकरण, किसका, वर्गों का वर्गीकरण, मतलब वही जो हमारे पांच वर्ग होते हैं उनको हम कैसे बांटना है इसमें बताएंगे। देखिए घोष के आधार पर क्या होता है, घोष के आधार पर दो प्रकार के वर्ण होते हैं। घोष के आधार पर क्या होता है, दो प्रकार के वर्ण होते हैं। देखिए घोष मतलब होता है कंपन, घोष, घोष मतलब क्या होता है, कंपन। तो इसमें दो वर्ण आते हैं, एक होता है सघोष और एक होता है अघोष। तो आ मतलब होता है ना, मतलब जिसमें कंपन नहीं है, और सघोष मतलब होता है जिसमें कंपन होता है, मतलब एक पॉजिटिव में है और एक निगेटिव में है। तो अघोष के बारे में अगर हम बात करें तो प्रत्येक वर्ग का, देखिए प्रत्येक वर्ग का पहला दूसरा, मतलब कि का खा गा गा का का और खा, छा छा जा जा का चा और छा, तो ये सभी इस तरह के बता रहे हैं कि प्रत्येक वर्ग का पहला और दूसरा वर्ण। और उसके बाद क्या है आपका शा शा शा। अगर हम कहीं पे भी शा बोलें तो क्या आपको लगता है कि इसमें कंपन हो गया? सा एक प्रकार का स्वरहीन लगता है क्या कि शा, इसमें क्या आपको किसी कमरे में आप बोलते हैं तो क्या आपको लगता है कि इसमें कंपन होगा? नहीं लगता ना। तो वही चीज़ है, ये क्या है आपका अकंपन, मतलब अघोष। अगर हम सघोष के बारे में बात करें तो प्रत्येक वर्ग का क्या, प्रत्येक वर्ग का तीसरा चौथा और पांचवा वर्ण, क्या प्रत्येक वर्ग का तीसरा चौथा और पांचवा वर्ण, इसमें आपका आ जाता है या, या रा ला वा हा, क्या या रा ला वा और हा, कुल कितने होते हैं, थर्टी वन। कुल कितने होते हैं, थर्टी वन, मतलब कि इकतीस। और इसमें कितने होते हैं, कुल तेरह। कितने होते हैं, कुल तेरह। तो ये चीज़ आप थोड़ा सा याद रखिएगा। अगर हम बात करें प्राणवायु के आधार पर, प्राणवायु मतलब कि जो हम बोल रहे हैं उसमें से कितनी प्राणवायु कौन से शब्द में ज़्यादा निकल रही है, कौन से व्यंजन में कम निकल रही है, इसके आधार पर अगर हम बात करें तो अल्प प्राण मतलब कि जिसमें कम प्राणवायु निकल रही है, तो प्रत्येक वर्ग का पहला तीसरा और पांचवा, प्रत्येक वर्ग का पहला तीसरा और पांचवा मतलब का खा नहीं गा, और उसके बाद अंगा। तो ये क्या है हमारे प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा और पांचवा। और उसके बाद जो आपके आते हैं अल्प प्राण में या रा ला वा, क्या या रा ला वा, इसमें हा नहीं होता है, इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखना, क्योंकि सघो सघोष में आपका या रा लावा के साथ हा भी है। अब इसके बारे में बात करें आपका महाप्राण। महाप्राण में क्या होता है, प्रत्येक वर्ग का दूसरा और तीसरा व्यंजन। क्या प्रत्येक वर्ग का दूसरा और तीसरा व्यंजन, क्योंकि इसमें आप देख रहे होंगे अल्प प्राण में आपका पहला और तीसरा और पांचवा लिया गया, पहला तीसरा और पांचवा लिया गया है, तो उसमें जाहिर सी बात है कि आपका दूसरा और चौथा लिया जाएगा। अब इसमें जितने भी आपके ऊष्म व्यंजन होते हैं, जितने भी आपके ऊष्म व्यंजन होते हैं वो सभी लिए जाते हैं, जिसमें से आपके हो गया शा, शा और शा, उस इनकी संख्या कुल कितनी होती है, चौदह होती है। तो I hope guys कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। एक बार वीडियो को फिर से देखिएगा और मेरा मानिए तो आप अपना खुद का उच्चारण करिए, उसके बाद वीडियो से मिलाइए कि आपका उच्चारण जो आ रहा है मुँह से या आप जैसा समझ रहे हैं वैसा है या नहीं है। और अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो आप मुझे लाइक करिए मेरा वीडियो और उस चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए जितना हो सके। और आप मुझे अनअकैडमी पे भी फॉलो कर सकते हैं अनुश्री नाम से सर्च करके। ओके गाइस, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी का भी थोड़ा सा बचा है जिसमें आप उच्चारण के स्थान पर पढ़ेंगे, मतलब उच्चारण के आधार पर पढ़ेंगे, और बाकी जितने भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो सभी मैं अभी कराऊंगी आपको इसी वीडियो के अंतर्गत। तो चलिए पढ़ते रहते हैं, बेस्ट ऑफ लक।